श्री श्रीवाय नमस्कूर। पीपावली की रात्री को ठीक साड़े ग्यारा से साड़े बारा के बीच में। नीचे यह नहीं कि तुम तीनों के पास पहुच जाओ लगाना एक ही विरक्ष के नीचे तीन दीप अलग अलग एक लच्मी के लिए गणेजी के लिए सरसती के लिए तीन दीप घी के कि दे घर प्रवेश करो और घर में जाकर अपने लच्मी की जो पूजन करी है वहां प्रणाम कर लो साथ एक रुपिया पूजन वाली जगा पर जहां लच्मी की पूजन करी थी वहां एक रुपिया कोई रखा हो कोई चांदी का सिक्का रखा हो उसको उसी समय अलमारी में य में नहीं आ सकती कितना भी कर्जा होगा माता लच्छमी गणेश रस्ती भगवान कुभरेश्वर महादेव साल भर के अंदर ये सब व्यपार खीचेंगे कि तेरा कर्जा जुप जाएगा दूसरी बार तुरे पर कर्जा होगा ही में वस इतना जरूर याद रखना कि घी का द कलदार की पुजन करी है उनके सीधे हार्थ पर और तेल का दीप उल्टे हार्थ पर रखा होना कि लक्षमी जी के आपके नहीं कि वही रोली मौली चंदन अभी गुलाल महंधी तीले अक्षत चावल सुन्दर सुन्दर पुष्प इत्र सुन्दर माला कमल के फूल कमल गट अब और साथ या पांच इन हल्दी की गांठ 5 या सथ ओढया हरे मुंग भर डिए में जो खड़ा धना होता है उस धने के साथ में थोड़ा सा गुड़ की बर्टी यह एक कटोरी में भर कर पांच दिये जो भगवान के सामने रखेते उसमें से एक दिया जिस तिजोरी में लच्मी रखी है उसी अलमारी उसी तीजोरी के उपर उस दिये को रख दीजिए या उसके साइड में रख दीजिए चार दिये में से एक दिया मंदिर में रखिए एक दिया पानी के स्थान पर रखिए एक दिया तुलसी जी के क्यारे पर रखिए और एक दीप घर के हॉल में रखिए मारा जैसे पाँच दियों का स्मर्ण करते हुए मातालचमी का स्मर्ण करिए द्वार पर थोड़ा सा पीला चावल डालकर अंदर की और प्रवेश करनी जी बस ये पाच दिवस ये पूजन जो आप मतल अच्मी की सुन्दर शिवल अच्मी पूजन का इसमरन कर रहे थे वाज विराम की ओर है आप सभी ने अपने अपने घरों में दीप माली का दीप उस इस शिवलिंग का इसमरन आप करेंगे बीच में जो एक मोटी सी लाइन होती है इसको अशुक सुन्दरी करें जम के बुलो जरा करें आशुक सुन्दरी की जगा जहां पूरी हो जाती है उसके बीच में शिवलिंग और उसके बीच में थोड़ी सी जगा खाली आती है करें दर्शान समझना जरा बहुत अच्छे से जैसे यह अशोक सुन्दरी की जगा है हम निवेदन करेंगे आस्था चैनल वालों से भी और एलेडी वाले भी जिन जिनको एलेडी पर अब दर्शन करा रहे हैं वह पूरी तरह से करा गणेजी का स्थान शडाननकार्तिके का स्थान अशोक सुन्दरी का स्थान बीच में अशोक सुन्दरी का जो स्थान पूरा हो जाता है वहां से लेकर शिवलिंग के बीच में खाली जगा आती है करें दर्शन आप लोगों ने खाली जगा आती है उस खाली स्थान की जो महत्वता है यह जो अशोक सुन्दरी से लेकर बी इसलिए हमारे अश्यू महा पुरान की कथा होती है कोई नारी कोई पुरुष्ट, कोई बच्चा, कोई बुजुर्ग, अपने मन की बात का इस्मर्ण, इस जगा पर हाथ को रखकर, जैसे किसी के हिरदय पर हाथ रखते हैं, तो दिल धड़कता हुए इस्मर्ण होता है, उसी तरह यहां इसपर्ष करेंगे, और इसपर्ष करकर जब अपन समझ में आई इना जगा, अरे बोलो तो जम के, नी समझ में आई यहो तो एक बार फिर बापिस समझ ने जिए, फिर समझ होगा, इस थान देखिएगा, अपने को भगवान की करपा से, यहां नातपूर में संकर जी का सिबलिंग, कोई ने कागज का बना कर, यहां जो भेज यह काम बाबा की करपा से आप लोगों के इसमरण के लिए आया, देखिए जगा, गणे जी का स्थान, कार्ती के जी का स्थान, बीच में यह आ गई अशुक सुंदरी की मोटी सी लाइन, अशुक सुंदरी की लाइन जहां खड़ी हो, खतम होती है, वहां से जो शिवलिंग रखा है, इसके बीच की जो जगा है, यह जो बीच में अशुक सुंदरी के स्थान से लेकर, शिवलिंग के स्थान के बीच में जो खाली जगा है, यह चोसट योगनिया, अश्ट सिद्धिया, नवनिधिया, सब कुछ, मेरे देवदी देव महादेव ने माता पार्वती को अपने चित्वर्ती के साथ यहां अनुमती प्रदान कर रखिए, वहां का इस पर्ष, वहां का मात्र इस पर्ष, और हमारे दिल की बाद, शम्भू गर्ष, अपने घर में कभी संपधा की कमी नहीं होगी, दर्ष को दिपावली का मात्र एक दिन ऐसा होता है, जिस दिन यदि आप पूरी सच्ची स्रध्धा भाव से माता लच्चमी की पूजा करते हैं, तो आपके घर पूरे साल धन दौलत की कभी भी कमी नहीं होगी, मात एक दिन ऐसा ही होता है जिसे हम लच्छमी को प्रसन्न करके अपने घर में सुख संब्रिधी, सान्ती और लच्छमी की क्रिपर सदय बनाए रखेंगे तो दर्सको पहला उपाय आपको दीपावली के दिन करना है दूसरा उपाय है यदि आपके कोई विशेस मनो कामना है बहुत दिनों से पूरी नहीं हो रही है तो आप एक बार इस विशेस उपाय को जरूर करिएगा जिसे आप महादेव की मंदिर में जाते हैं अपने घर से जल लेके तो आप अपने घर से एक लोटा जल लेके जाएं धूप, दीप, नवे, साहद, दूद, डई, अक्षद जिस तरह से आप महादेव की पूजा करने जाते हैं सभी सामाग्रियों को लेके चले जाईएगा साथ में आप एक घी का दीपक लेके जाएं, सरप्रितन दर्श को आप महादेव की सीवलिंग पर एक लोटा जल समर्पित करिएगा, उसके बाद जिस तरह से आप महादेव की सीवलिंग पर बेल पत्र चड़ाते हैं, समी पत्र चड़ाते हैं, चन्दन लगाते हैं, संपूर समागरी महादेव के उपर समर्पित कर देनी है, जब आपकी संपूर समागरी समर्पित हो चुकी हो तो आप एक घी का दीपक उस अस्थान पे प्रजुलित करिएगा, उसके बाद दर्स को देवी असुख सुंदरी के अस्थान से जो आगे थोड़ा सा खाली अस् अपने सीधे हाथ को रखें और अपने दिल से कामना करते हुए आपकी जो भी मनो कामना हो जो भी आपकी विसु हो उसके लिए आप महादेव से प्राथना करिएगा यह उपएदर्स को आप किसी भी दिन कर सकते हैं प्रेदोस कार में कर सकते हैं सुबा के वक्त भी कर सकते है आप किसी कारी को लेकि बहुत परेसान हो चुके हैं, ठक चुके हैं, तो एक बार आप इस दिसे सुपाय को जरूर करिएगा, देवी असोक सुन्दरी का स्थान दर्श को हम आपको कई वीडियो में बता चुके हैं, फिर एक बार बता रहे हैं, जहां से जल गिरता है, उसके सामने थोड़ा सा खाली अस्थान होता है, उसके बाद माता पारवती का हस्त कमल होता है, तो जो खाली अस्थान होता है, दर्श को उसी अस्थान पर आपको हाथ रखना है, वो खाली अस्थान नहीं होता है, वो माता पारवती की चौसिट योगिनिया होती है, पूझनी प चैनल को सब्सक्राइब करें जादस जादस शेयर करें कमेंट में स्री शिवाय नमस्तु भी हम जरूर लिखें